नमस्कार एंड welcome. देखिए, ये जो वीडियोस मैं बना रहा हूं, इनका उद्देश्य आपको लंबी तकरीरें देना या प्रवचन देना नहीं है। इनका उद्देश्य यह है कि आप तक सीधे-सीधे मैं वो प्रोफेशनल नॉलेज पहुंचा पाऊं जो कि आम तौर पर किसी भी ट्रेडर तक नहीं पहुंचता है। अब देखिए, इसमें एक बहुत ज़रूरी चीज़ है और वो है ट्रेडिंग के सही रिकॉर्ड्स रखना। आप मेरा यकीन कीजिए, आपकी सफलता की कुंजी आपके ही पुराने ट्रेड्स में छिपी हुई है और वो आपको तब मिलेगी जब आप अपने ट्रेड्स के अच्छे साफ रिकॉर्ड्स रखेंगे। देखिए, रिकॉर्ड्स रखने की परंपरा तो हमारे यहाँ बरसों से है। जब मैं बहुत छोटा था तो मैं देखता था कि मेरे घर में लोग बही और खाते लिखा करते थे। उसके बाद कंप्यूटर्स आ गए और अब एक्सेल शीट पर लोग अपने ट्रेड्स के रिकॉर्ड्स रखते हैं। कई ट्रेडर से मैं पूछता हूं कि आपने पिछले साल क्या ट्रेड किया या उससे पिछले साल आपकी ट्रेडिंग कैसी रही, तो उनके पास रिकॉर्ड ही नहीं होते। बुरी यादों की तरह उन्होंने उन रिकॉर्ड्स को, पुराने ट्रेड्स को भुला दिया होता है। तो देखिए, ट्रेड्स के रिकॉर्ड रखना बेहद ज़रूरी है। कैसे रखे जाते हैं, इसका प्रोफेशनल तरीका क्या है, ये इस video में मैं आपको आज बताने जा रहा हूं। तो देखिए, आइए देखते हैं कि ट्रेडिंग का रिकॉर्ड कैसे बनाया जाता है एक्सेल शीट पर। और मान लीजिए अगर आप एक्सेल शीट यूज नहीं करते हैं, कंप्यूटर्स का इस्तेमाल नहीं करते हैं, तो घबराइए मत, आप इसको सादे कागज पर भी बना सकते हैं। आइए देखते हैं। तो आइए खोलते हैं एक बिल्कुल नया स्प्रेडशीट और इस पर मैं आपको बताऊंगा कि ट्रेडिंग के रिकॉर्ड्स कैसे रखे जाते हैं, कैसे बनाए जाते हैं ट्रेडिंग के बही खाते। और ये देखिए, एक बिल्कुल साफ और नई स्प्रेडशीट है जिसपे हम लोग तेरह कॉलम्स की एक स्प्रेडशीट बनाएंगे। और ये जो तेरह कॉलम्स की स्प्रेडशीट है, ये होगा आपका अपना ट्रेडिंग का बही खाता। तो इसमें देखिए, जो पहला कॉलम होगा इसमें आपको तारीख डालनी है, यानी कि जिस दिन आप खरीद रहे हैं वो डेट डालिए। तो पहला कॉलम डेट का होगा। अगर आप इंट्राडे ट्रेडर हैं तो डेट के साथ साथ टाइम भी लिखिए। आप चाहें तो टाइम के लिए अलग से कॉलम डेट के बगल में बना सकते हैं। दूसरा कॉलम होगा Stock का, यानी कि आप कौन सा शेयर खरीद रहे हैं इसका नाम लिखिए। अगर आप फ्यूचर्स खरीदते हैं तो उस शेयर के नाम के साथ साथ फ्यूचर्स लिख दीजिए, जिससे पता रहे कि आपने इस Stock को फ्यूचर्स के जरिए खरीदा है। तीसरा कॉलम होगा क्वांटिटी का, यानी कि कितनी संख्या में आपने ये शेयर्स खरीदे हैं वो संख्या लिखिए। चौथा कॉलम होगा बाय और सेल का। अगर आप शॉर्ट सेलर हैं, यानी कि पहले बेचते हैं बाद में खरीदते हैं, तो आपको यहाँ सेल लिखना पड़ेगा, अदरवाइज आप लिखिए बाय। पांचवा कॉलम होगा बाय प्राइस का, यानी कि किस भाव पर आप शेयर को खरीद रहे हैं वो भाव लिख दीजिए। तो देखिए जो भी भाव आपको पड़ा है फाइनली, यानी कि ब्रोकरेज, सरकारी टैक्सेस जोड़ लेने के बाद जो आपको Stock की कीमत पड़ी है वो कीमत लिखिए बाय प्राइस में। सेल प्राइस में लिखिए बेचने की कीमत, यानी कि आपने जिस दाम पर खरीदा और जिस दाम पर आपका शेयर बिका वो दर्ज कीजिए सेल प्राइस के कॉलम में। जो आ, सातवां कॉलम होगा वहाँ पर हम लिखेंगे स्टॉप लॉस। और देखिए ये मेरी राय में सबसे इंपॉर्टेंट कॉलम है। जब भी आप ट्रेड करें तो स्टॉप लॉस रखना जरूरी होता है, पहले से तय करा हुआ होना चाहिए। तो जहाँ आप खरीद रहे हैं उस हिसाब से एक स्टॉप लॉस आपको तय करना है। और अगर आप स्टॉप लॉस तय नहीं कर पा रहे हैं तो इस पर मैंने अलग से एक video किया है, आप चाहें तो वो भी देखिए और उसके आधार पर तय करें कि स्टॉप लॉस कितना बड़ा होना चाहिए। उस स्टॉप लॉस को आपको इस कॉलम में लिख लेना है। देखिए अब जो कॉलम आएगा इसमें हम लिखेंगे कि कितने दिन तक हम इस पोजीशन को हमने ओपन रखा, यानी कि डेज हेल्ड, कितने दिन तक इस पोजीशन को आपने रखा। दिनों की संख्या लिखिए यहाँ पर। मान लीजिए आप कोई शेयर खरीदते हैं और फिर उसको चार दिन रखते हैं तो चार लिखिए यहाँ पर, यानी इससे आपको पता लगेगा कि आप जो शेयर खरीद रहे हैं उसको औसत आप कितने दिन तक ओपन रखते हैं। अगला कॉलम होगा प्रॉफिट और लॉस का। ये तो बहुत साफ है कि देखिए जहाँ आपने खरीदा, मान लीजिए आप प्रॉफिट में निकले तो जो आपको प्रॉफिट हुआ है वो यहाँ लिख लीजिए। सौ में शेयर खरीदा, एक सौ एक में बेचा तो एक रुपए का प्रॉफिट हुआ, वो लिखिए। इसको क्वांटिटी से गुना करके अगले कॉलम में लिखा जाता है और ये कॉलम होगा टोटल प्रॉफिट का। ये प्रॉफिट इनटू क्वांटिटी का कॉलम है। तो जो आपने कमाया एक शेयर पर उसको गुणा कर दीजिए जितने टोटल शेयर्स आपने खरीदे हैं उससे, तो आपको टोटल प्रॉफिट या टोटल लॉस की संख्या मिल जाएगी और ये लिखेंगे अगले कॉलम में। इसके बाद देखिए जो हमें प्रॉफिट हुआ है उसका एक परसेंटेज निकालना जरूरी है, यानी कि जो शेयर आपने खरीदा था उसमें एज अ परसेंटेज ये प्रॉफिट कितना है। मान लीजिए आपने कोई शेयर खरीदा सौ रुपए का, बेचा एक सौ दो रुपए पर, तो आपको यहाँ दो परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, दो रुपए का भी प्रॉफिट हो रहा है और साथ में क्योंकि दो रुपए सौ पर दो परसेंट होते हैं तो यहाँ पर आपको दो परसेंट लिखना है। तो प्रॉफिट परसेंटेज का कॉलम है, ये बहुत जरूरी है और आगे जब हम विश्लेषण करेंगे तब ये कॉलम बहुत काम आएगा, इसलिए इस कॉलम को जरूर अपने Bahi Khata में जगह दें। अब देखिए जो दो कॉलम हैं ये सबसे इंपॉर्टेंट कॉलम है, इनको हम एनालिटिकल कॉलम्स कहते हैं। और इसमें देखिए जो पहला कॉलम है वो है रैशनेल का, यानी कि खरीदने की ठोस वजह क्या थी। बहुत कम शब्दों में आपको वजह स्पष्ट करनी है। मिसाल के तौर पर आपने मान लीजिए कोई शेयर खरीदा इस वजह से कि उसमें एक ब्रेकआउट आया, तो उसमें लिख दीजिए कि Stock में ब्रेकआउट देख करके खरीदा गया है। कोई पैटर्न देखकर खरीदा तो पैटर्न देख करके खरीदा गया है, ये लिख दीजिए।
तो खरीदने की वजह क्या है ये आपको लिखना है। अगर आपने बिना किसी वजह के खरीदा है तो यह भी लिख दीजिए कि विदाउट एनी रीजन मैंने खरीदा है। जो अंतिम तेरहवां कॉलम होगा, ये कॉलम है डिविएशन का। अब डिविएशन से मायने क्या है? डिविएशन मतलब आपने भटकाव कितना किया है, जो आपका तय कारण था खरीदने का, जो आपका प्लान था, जो आपकी सोच थी, क्या उससे भटक कर कुछ और आपने किया। मान लीजिए आपने एक Stock खरीदा था ये सोचकर कि इसको लंबे प्रॉफिट के लिए तीन, चार, दस दिन तक रखेंगे, लेकिन अगले दिन ही प्रॉफिट आया और आपसे बर्दाश्त नहीं हुआ और आप जल्दी निकल गए, तो ये हो गया डिविएशन, यानी कि आप अपने तय उद्देश्य से, अपने योजना से अलग हो गए। तो वो डिविएशन, भटकाव, इस पे लिखें और बिल्कुल ईमानदारी से यहां पर लिखना है कि नहीं, मैंने अपना रूल फॉलो नहीं किया, यहां मैं जो रूल है उससे थोड़ा सा अलग हो गया। तो ये अंतिम तेरहवां कॉलम होगा डिविएशन का। तेरह कॉलम का ये जो स्प्रेडशीट है, जैसे ही आप इसको तैयार कर लेंगे, आप देखेंगे एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है, ये बहुत बड़ा उपलब्धि है आपकी, और साथ ही एक बड़ी सीढ़ी आप चढ़ गए हैं। अब आप एक प्रोफेशनल ट्रेडर बनने के रास्ते पर ये आपका बहुत महत्वपूर्ण अहम कदम होगा और बाद में चलकर आप रियलाइज करेंगे इस स्प्रेडशीट का महत्व। अब जल्दी से देखिए, मैं एक एंट्री इसमें डाल के दिखा देता हूं जिससे आप सबको इसमें डालना आ जाए। तो जल्दी से डालते हैं। पंद्रह जून को मान लीजिए आपने Reliance खरीदा, तो मैं पंद्रह जून डाल देता हूं, Reliance डाल देता हूं, सौ की क्वांटिटी डाल देता हूं। हमने बाय किया, भाव हमारा मान लीजिए सोलह सौ चौदह रुपए था, तो सोलह सौ चौदह मैं यहां लिख देता हूं। सेल प्राइस के नीचे मैं लिखता हूं सत्रह सौ चौवन, जो कि बेचने का मान लीजिए हमारा भाव था। स्टॉप लॉस जब हमने सोलह सौ चौदह में खरीदा, मान लीजिए हमने पंद्रह सौ साठ रुपए पर स्टॉप लॉस रखा, तो ये हमारा स्टॉप लॉस हो गया। जिस दिन हमने बेचा तब तक चार दिन बीत गए थे, तो यहां हम लिखते हैं कि डेज हेल्ड फोर, चार दिन हमने इसको रखा। एक सौ चालीस पॉइंट्स का प्रॉफिट आया मान लीजिए आपको, तो एक सौ चालीस लिखेंगे, क्योंकि सोलह सौ चौदह पर खरीदा, सत्रह सौ चौवन पे बेचा, तो एक सौ चालीस पॉइंट्स का प्रॉफिट हुआ। परसेंटेज टर्म्स में इस प्रॉफिट को अगर आप फैलाएंगे, लेकिन इससे पहले जो कॉलम है इसमें आपको लिखना है टोटल प्रॉफिट। तो एक सौ चालीस पॉइंट हमें इस ट्रेड में मिले और सौ की क्योंकि हमने क्वांटिटी खरीदी थी तो हमारा मुनाफा हो गया चौदह हजार रुपए का, तो वो मैंने यहां लिख दिया। और इसके बाद लिखा मैंने कि परसेंटेज टर्म्स में आठ दशमलव छह परसेंट का प्रॉफिट हमें इस ट्रेड में आया। अब देखिए जो आखिरी दो एनालिटिकल कॉलम्स हैं, इसमें रैशनल में मैंने ये लिखा है कि ये ब्रेकआउट देख करके खरीदा गया है। मान लीजिए आपने कोई रेजिस्टेंस के टूटने पर यह Stock खरीदा तो वो ब्रेकआउट की वजह से शेयर खरीदा। और अंतिम जो डिविएशन का कॉलम है इसमें मैंने ये लिखा है कि अर्ली एग्जिट हो गया। तो मान लीजिए आपने जो आपका तय टारगेटेड एग्जिट था आप उससे पहले निकल रहे हैं, तो हम लिखते हैं कि अर्ली एग्जिट हुआ। ये एक एग्जाम्पल बतौर मैं आपके सामने लिख रहा हूं, हाइपोथेटिकल एग्जाम्पल है। इस एग्जाम्पल से आपको समझ आया कि किस तरह से एंट्रीज आपको स्प्रेडशीट में डालनी है।
जब आप कई सारी एंट्रीज डाल चुके होंगे तब आप देखेंगे कि एक फाइनल टैली बन जाएगी, टोटल प्रॉफिट निकल आएगा, आ, साथ ही निकल आएगा कि आपको टोटल प्रॉफिट परसेंटेज कितना रहा आपका, कितने टोटल ट्रेड्स आपने लिए। अब आपको तीन चीजें अंत में लिखनी है। ये तीन चीजें बहुत जरूरी हैं, जिसमें सबसे पहली चीज होगी नंबर ऑफ विनिंग ट्रेड्स, कितने ट्रेड में आपको सफलता मिली, कितने ट्रेड्स प्रॉफिट में गए। तो मान लीजिए आप तेरह ट्रेड करते हैं तो तेरह ट्रेड्स में से जैसा आप एग्जांपल बतौर देख रहे हैं कि दस ट्रेड मान लीजिए आपके प्रॉफिट में गए तो हम यहां दस लिखेंगे। नंबर ऑफ लूजिंग ट्रेड्स, यानी कि जिनमें आपको नुकसान देना पड़ा उनकी संख्या कितनी थी, तो वो संख्या भी यहां पर आप अंत में लिखेंगे। और साथ में देखिए अब एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज लिखेंगे जो मेरी राय में हर ट्रेडर को ध्यान में रखनी चाहिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है किसी भी ट्रेडर के लिए, वो है आपका सिग्मा। और सिग्मा क्या होता है? सिग्मा होता है आपने टोटल जो प्रॉफिट किया उसको भाग कीजिए by the number of trades जो आपने लिए हैं। यानी कि आपने तेरह ट्रेड लिए और मान लीजिए आपने नेट में तेरह हजार रुपए कमाए तो आपका सिग्मा हो गया एक हजार रुपए का। ये जो सिग्मा है इसकी बहुत महत्व है और ये आपके बेहद काम आएगा जब आप ट्रेडिंग की रणनीति बनाएंगे। तो इसके लिए सिग्मा लिखिए, ये होगा अंतिम एंट्री आपकी स्प्रेडशीट में और ये तैयार हो गई हमारी स्प्रेडशीट। तो देखा आपने कि ये तेरह कॉलम्स का एक्सेल शीट बनेगा आपके Trading ka Bahi khata, लेखा जोखा रिकॉर्ड। देखिए अब आपको भी इसी तरह से अपना रिकॉर्ड बनाना है और रिकॉर्ड के अंत में कैलकुलेट करना है कि आपका सिग्मा क्या है। सिग्मा क्या होता है? Sigma is net profit upon number of trades, यानी कि एक ट्रेड पर औसत आप कितना रुपया कमाते हैं, इसको कहते हैं सिग्मा। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है किसी भी ट्रेडर के लिए। तो देखिए एक मेरी विनती स्वीकार करिए, एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वो ये है कि अब आइंदा आप भी अपने ट्रेड के रिकॉर्ड बिल्कुल इसी फॉर्मेट में रखा कीजिए। और जब आप इस तरह के रिकॉर्ड्स रखना शुरू करेंगे तो अपनी एक्सेल शीट का स्क्रीनशॉट मुझे भेजना ना भूलें। देखिए एक video मैं और बनाने जा रहा हूं और उसमें मैं आपको यह बताऊंगा कि इस एक्सेल शीट से कैसे आप बता पाएंगे कि आप क्या गलती ट्रेडिंग में कर रहे हैं। तो ट्रेडिंग में आपकी सबसे बड़ी चूक आप स्वयं पहचान लेंगे जब आप वो video देखेंगे, तो उसका इंतजार कीजिएगा। और साथ ही देखिए जाने से पहले अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो, ये video पसंद आया हो, तो थोड़ा मेरा मनोबल बढ़ाइए और प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और video को लाइक कीजिए।